भारत भले ही आज डिजिटल भारत बनता जा रहा है, सरकार द्वारा डेवलपमेंट को गिनवाया जा रहा है, लेकिन भारत की जो रेल व्यवस्था है उसमें कोई सुधार देखने को नहीं मिला है। अक्सर हमें रेल एक्सीडेंट सुनने को ही मिलते रहते हैं। अभी हाल ही में देख लो यूपी के गोंडा में क्या हुआ, लगभग 21 कोच पटरी से उतर गए, जो कि एक बहुत बड़ा एक्सीडेंट था। ये ट्रेन चंडीगढ़ से डिब्रूगढ़ जा रही थी और इससे पहले कंचनजंगा एक्सप्रेस पश्चिम बंगाल में जो रंगपानी स्टेशन है उसके पास टकरा गई एक मालगाड़ी से। इसमें भी कम से कम दस लोगों की जान चली गई और तीस से ज्यादा लोग घायल हो गए। पिछले एक साल में करीब तीन सौ से ज्यादा जानें जा चुकी हैं रेल दुर्घटना में। लेकिन भारत की जो रेल व्यवस्था है उसमें अभी भी कोई मेजर चेंजेस देखने को नहीं मिले हैं। क्या भारत के जो आम नागरिक हैं उनकी जान की कोई कीमत नहीं है? आज के इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे कि रेलवे में क्या चेंजेस होने चाहिए जिससे कि ये रेल दुर्घटनाएं कम हो सकती हैं या पूरी तरह से खत्म हो सकती हैं। कई रेलगाड़ियां और जो पटरियां हैं वो पुरानी हो चुकी हैं, इनकी न तो सही से देखभाल हो रही है और ना ही जो नई टेक्नोलॉजी है उसका तेजी से एडॉप्टेशन किया जा रहा है, ना ही लोगों की ज़्यादा से ज़्यादा भर्ती करी जा रही है जिस वजह से इनकी अच्छे से देखभाल की जा सके। साथ ही जो सिग्नलिंग सिस्टम है उसकी भी सही समय पर सही तरीके से जांच नहीं होती है, इस वजह से भी दुर्घटनाएं हो जाती हैं। ओवरलोडिंग का भी बहुत बड़ा कारण है, क्योंकि भारत को बुलेट ट्रेन का सपना कई सालों से दिखाया जा रहा है लेकिन वो आज तक पूरा नहीं हो पाया है और पता नहीं वो कब जाके पूरा होगा। उस सपने की वजह से इन ट्रेनों पर और इनकी पटरियों पर ध्यान ही नहीं दिया जा रहा है, जिस वजह से ओवरलोडिंग बढ़ती जा रही है। ओवरलोडिंग बढ़ रही है, इस वजह से जो पटरियां हैं उन पर दबाव पड़ रहा है और पटरियों पर दबाव पड़ने के कारण ही ये हादसे हो रहे हैं। न तो भारत की ट्रेनों को चलाने के लिए पर्याप्त मात्रा में लोको पायलट हैं और ना ही ट्रेनों की पटरियों का रखरखाव करने के लिए पर्याप्त मात्रा में जो कर्मचारी हैं वो हैं। लोको पायलट्स का पर्याप्त मात्रा में न होने के कारण ही वो समय से ज्यादा काम कर रहे हैं और इस वजह से वो अच्छे से नींद नहीं ले पाते हैं और जैसे ही उनकी नजर हटती है दुर्घटना हो जाती है और ना ही उन्हें कोई सुविधा दी जा रही है, वो जरूरत से ज्यादा गर्मी में काम कर रहे हैं। एक कवच नाम का सिस्टम बनाया गया है भारत की रेलवे द्वारा, जो कि ट्रेनों के एक्सीडेंट को रोकता है। अगर दो ट्रेन आपस में एक ही पटरी पर आ रही है तो वो जो सिस्टम है वो एक दूसरे को वार्न कर देता है कि आप दोनों एक ही पटरी पर जा रही हैं। इसीलिए पहले तो वो अलर्ट करता है दोनों पायलट्स को, और अगर पायलट नहीं सुन पाते हैं तो वो ट्रेन को टक्कर होने से बचा लेता है, यानी कि बीच में रोक देता है। तो आप लोग तो सोच रहे होंगे कि बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी है, लेकिन इसे अभी सभी ट्रेनों में लगाया कहाँ गया है? अगर लगाया जाए तो शायद काम बन जाए। अब लगाया क्यों नहीं गया है? क्योंकि रेलवे के पास इतना पैसा ही नहीं है। सारा पैसा तो उन्होंने अपनी जो बुलेट ट्रेन है उसका सपना पूरा करने में लगा दिया है। फिर इन ट्रेन की तरफ कौन देखे? वो सारा पैसा अमीरों की भलाई में लगा रहे हैं, गरीबों की तरफ देख ही नहीं रहे हैं, क्योंकि गरीब लोग ही हैं जो ऐसी ट्रेनों में सफर करते हैं। अमीर लोग तो बुलेट ट्रेन में सफर करेंगे ना, और बुलेट ट्रेन अभी तक बन नहीं पाई है और न जाने कब बनेगी। सरकार को कम से कम ये तो सोचना चाहिए जो अमीर लोग हैं उनके पास तो खुद की गाड़ियां भी हैं, वो तो गाड़ियों से भी जा सकते हैं, लेकिन जो गरीब हैं उनके पास तो मात्र रेलवे ही एक साधन है, या जो ट्रांसपोर्ट है लोकल ट्रांसपोर्ट वो ही एक साधन है, वो किससे जाएंगे? और उन पर बिल्कुल ध्यान नहीं दिया जा रहा है। वो केवल देश के दस परसेंट लोगों पर ही ध्यान दे रही है और जो नब्बे परसेंट लोग हैं उन पर उसका कोई ध्यान ही नहीं है। वो तो कीड़े मकोड़े हैं, जान जाती है तो जाए।
उन्हें क्या फर्क पड़ता है। सरकार का जो अमीरों की तरफ देखने का रवैया है ना, उसी की वजह से बीएसएनएल आज डूब गई है। हाँ, उसे रिवाइव करने के लिए अब कुछ पैसे दिए जा रहे हैं, लेकिन वो उसका डूबने का कारण तो यही था कि सरकार ने अमीरों की तरफ ज्यादा देखा और अब इंडियन रेलवे को भी बर्बाद करने की मंशा बना रही है। अब आप लोग बताओ कि इंडियन रेलवे में और क्या-क्या चीजें इंप्लीमेंट करने की जरूरत है जिससे कि उसकी स्थिति को सुधारा जा सके, कमेंट करके बताना। और इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो और इससे कुछ नॉलेज मिली हो तो इस वीडियो को कोशिश करना कि शेयर कर सको। इसी के साथ अपनी इस वीडियो का एंड करते हैं। Jay Hind, जय भारत।